आ, motor ले लो, आ, आ, motor ले लो।
कौन है बे?
गाइस बहुत मूड खराब भाई सुबह से गाइस एक motor नहीं बिका भाई साहब, दिमाग से गाइस मैं नाना पाटेकर बन गया इस तरीके से भाई। आ, पत्थर कौन मार रहा है? गाइस ओ कस्टमर आया भाई साहब, motor देख रहा हूँ
अरे भैया क्या बांट रहे हो? अरे ना भैया, मैं तो मांगना आया।
तब पूछा था नहीं चाहिए। तो खैर गाइस भैया नहीं बिक रहे तो कोई बात नहीं, हम अपना काम शुरू करते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो भाई ये है सात सौ पचहत्तर dc motor में, ये बहुत भारी है गाइस ये।
अच्छा।
और भाई साहब ये है synchronous motor. देखो भाई यहाँ पर आप देख सकते हो भाई ये रहा सिंक्रोनाइज motor. तो गाइस आपको आपके कूलर में गाइस ये आराम से मिल जाएगा, जहाँ पर ऐसे स्विंग वाला ऑप्शन रहता है। ये कुछ और मत समझ लेना प्लीज दोस्तों, काफी समझदार लोग हो गए गाइस। तो भाई साहब आपने सात सौ पचहत्तर motor का तो यूज गाइस किया होगा, डेफिनेटली गाइस किया होगा भाई, कौन बंदा ऐसा जो इसे नहीं जानता। तो एक गर्मी में आप इसमें प्रोपेलर लगाकर आप इसे फैन की तरह यूज करते हो, सिंपल सी बात। लेकिन भाई साहब ये जो सिंक्रोनाइज motor है भाई आपको पता है भाई generator का काम कर सकता है, यानी गाइस ये एसी भी बनाता है। तो गाइस क्या होगा अगर हम सात सौ पचहत्तर motor के साथ या किसी और डीसी motor के साथ भैया इसे भी कनेक्ट कर देंगे तो गाइस हमें डीसी मिलेगी और भाई एसी भी मिलेगी। तो गाइस इससे क्या होगा, एनर्जी का लॉस काफी कम होगा, है ना। तो गाइस काफी लोग सोचेंगे समर भाई आज तू free energy बना रहा है। तो गाइस आज इस वीडियो में गाइस सारी बातें हम क्लियर करेंगे गाइस, कॉन्सेप्ट भैया कैसा है, प्लीज दोस्तों कंप्लीट वॉच कीजिएगा। चलेगा फटाफट चलते हैं अपने टॉपिक पर, ठीक है। हाँ, थोड़ा सा गाइस भारी है
Samar experiment.
यार भाई, जब मुझे इसे लेकर आना है तो गाइस मैं लेकर क्यों जाता हूँ पता नहीं यार, आ, पता गाइस तुम्हें। खैर तो गाइस यहाँ पर इतने सारे भैया motor हैं और मोस्टली सात सौ पचहत्तर, पाँच सौ पचास, पाँच सौ पचपन motor है, पाँच सौ चालीस भी गाइस कुछ motor मेरे पास, ठीक है। देखो भाई जैसे भाई ये रहा पाँच सौ चालीस और ये गाइस बारह वोल्ट का motor है। तो गाइस हम जो प्रोजेक्ट बना रहे हैं आज भाई इसमें हमें ड्यूअल शाफ्ट चाहिए motor की, वो गाइस अच्छा काम करेगा। वैसे काम तो गाइस ये भी कर जाएगा, लेकिन ड्यूअल शाफ्ट तो गाइस अच्छा काम करेगा। अब भाई यहाँ पे देख सकते हो इसकी जो शाफ्ट है काफी पतली है, एक सौ मोटी है और भाई इनकी थोड़ी मोटी है, ठीक है, इनकी लगभग पांच मोटी है। तो भैया खैर क्या करते हैं गाइस हम इसे लेंगे, यानी कि पाँच सौ चालीस नंबर डीसी motor को आप कोई से भी ले सकते हो। भाई इस motor को मैं सिर्फ इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि गाइस ये एक ड्यूअल शाफ्ट है, यानी कि इसमें दोनों तरफ शाफ्ट है, आप कोई सा motor ले सकते हो। सिंगल शाफ्ट वाला गाइस चल जाएगा, उसमें jugad लगाना पड़ेगा, वीडियो लंबी हो जाएगी, फिर मत कहना भाई हमारे समझ में नहीं आया। Motor तो गाइस हमने ले लिया है, अब आते हैं सिंक्रोनाइज motor के ऊपर। तो भाई ये रहा सिंक्रोनाइज motor और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो भैया तीन से चार R P M revolution per minute और भाई साहब ये चार वाट का motor है, मेड इन चाइना है, वाओ, ठीक है। तो गाइस मेन चीज है कि भाई हमें इसके अंदर काफी मॉडिफिकेशन करने इस motor के अंदर ही, क्योंकि इसके अंदर काफी ज्यादा गियर लगे होते हैं जिससे भाई इसके आर पी एम बहुत कम होते हैं और इसका टॉर्क बहुत हाई होता है। तो भाई साहब हाथ से घूमेगा नहीं भाई साहब, बड़ी दिक्कत है। तो भाई चलिए फटाफट इसका ऑपरेशन करते हैं।
तो लीजिए गाइस अब देखिए भाई ये हाथ से घूम सकता है मस्त बिल्कुल, लेकिन भाई साहब अभी भी गियर कनेक्ट है। आपने देखा गाइस कैसे भाई यहाँ पर बड़ा गियर है, यहाँ पर गाइस छोटा गियर है। अगर आप इसे कम आर पी एम से घुमाओगे देखिए तो गाइस मैग्नेट ज्यादा स्पीड से घूमेगी। अब गाइस हमें इन दोनों motor को आपस में भाई कनेक्ट करना है, यानी गाइस दोनों motor एक साथ कनेक्ट होने हैं। जब ये घूमेगा तो गाइस इसको भी घुमाएगा। तो भाई अगर आपके पास सात सौ पचहत्तर motor है तो भाई इसकी शाफ्ट मोटी होगी जो गाइस पांच एम एम मोटी, ठीक है।
जैसे गाइस सपोज कीजिए सात सौ पचहत्तर motor है, दोनों गाइस बारह वोल्ट पे वर्क करते हैं, आप बता दो क्लियर कर दो, ठीक है। अब देखिए गाइस अगर आपको इसकी शाफ्ट और इसकी शाफ्ट दोनों के एक साथ रोटेट करानी है, घुमानी है, तो गाइस आपको बहुत सारे jugad यहाँ पर लगाने पड़ेंगे। देखो ये तो भाई इसके अंदर नहीं आएगा, सिंपल सी बात है। तो भाई आपके पास क्या ऑप्शन है, ठीक है। मैं इसे फिलहाल साइड में रखता हूँ, इसके बाद आपको बताता हूँ। देखो भाई साहब ये रही भैया बेल्ट और भाई साहब पुली, अलग अलग इस टाइप की मेरे पास पुली है। देखिए छोटी पुली है, है ना, ये दोनों इसकी मतलब भाई अलग अलग टाइप की, बहुत टाइप की पुली है। देखो भाई इससे बड़ी है। तो भाई ये रही इनकी बेल्ट, देख सकते हो, ये बेल्ट छोटी बेल्ट है। और गाइस अगर मुझे बनानी हो, ठीक है, तो गाइस उसके लिए भी भाई मेरे पास पूरी पूरी देखिए मैं बना सकता हूँ। इस तरह भाई से इसमें लग जाएगी। और गाइस jugad भाई साहब ये घिस के ये इसमें लग जाएगी, ठीक है। तो गाइस दोनों में आपस में बेल्ट लगाकर हम ऐसे तो चला सकते हैं। तो गाइस हम क्या करेंगे भाई, हम इस motor को नहीं लेंगे सात सौ पचहत्तर motor को।
कॉन्सेप्ट सब में सेम होना है। जब डीसी motor घूमेगा इस synchronous motor को भी घुमाएगा, ठीक है। तो गाइस आप कोई motor लें, अगर आप डुअल शाफ्ट वाला motor लोगे तो गाइस काफी काम मस्त होगा। एक बात और गाइस, अगर आप ये जैसे गाइस ये ना एक सोत वाला जो उसकी जो शाफ्ट है three point one seven five M M इसकी शाफ्ट मोटी होती है। तो भाई साहब ये मैं क्यों ले रहा हूँ आपको दिखाता हूँ।
भाई देखिए यहाँ पर बीच में एक स्क्रू होता है जो गाइस स्विंग कराता है motor में। देखिए ये सीधा भाई इसके अंदर जाकर देखिए भाई कितना सिंपल है। देखो भाई ये रहा, देख रहा हो? बिल्कुल भाई सीधा। इस तरह हम इसे रोक सकते हैं, ऐसा लगा लो मर्जी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखिए जब गाइस ये घूमेगा तो गाइस ये भी इसके साथ घूमेगा।
बस भाई साहब ये एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो चले गाइस फटाफट इसका बेस तैयार करते हैं, कुछ मेटल लेकर आते हैं। हाँ तो गाइस ये रहा भैया इसका बेस, ठीक है, एक लकड़ी देखो भाई कुछ इस तरह भाई we type का। और गाइस ये मैंने जानबूझ के कुछ ऐसा कट किया है, मैंने सोचा भाई क्या कट करके दिखाऊं, कट करना तो बहुत ईजी है। तो भाई मैंने कुछ इस शेप में ले लिया है। और गाइस क्यों लिया है ये आपको गाइस आपको पता लग जाएगी। फटाफट भाई साहब अब इस motor को इस तख्ते पर लकड़ी पर रोकते हैं।
लेकिन भाई साहब इन दोनों motor को इसमें रोकने से पहले भाई साहब पहले इन्हें तो रोक लें अच्छे से, ठीक है। तो भाई देखो इसके अंदर होल है, लेकिन भाई साहब ये थोड़ा ढीला है, देखो यार, ठीक है गाइस ये ढीला नहीं होना चाहिए, ये बिल्कुल भाई टाइट होना चाहिए। चलो भाई फटाफट इसकी फिटिंग करते हैं और गाइस अच्छे चिपकाते हैं।
फिर उसके बाद हम इन दोनों motor को इस, इस लकड़ी पर चिपका देंगे। तो गाइस फटाफट काम स्टार्ट करते हैं।
तो लीजिए गाइस motor मैंने अच्छे से रोक दिया है, यहाँ भाई अच्छे से चिपक गया है, ठीक है। और भाई साहब मैं इसे नहीं रोकूंगा, इसे रोकने का इस कोई जुगाड़ नहीं करूंगा, क्योंकि भाई साहब ये खुद ही रुक जाएगा। इधर घूमेगा इधर रुक जाएगा, इधर घूमेगा इधर रुक जाएगा। अगर भाई मैंने इसे फिट कर दिया तो गाइस जो हल्का फुल्का यहाँ पर इम्बैलेंस होगा ना, तो गाइस यहाँ पर motor पर काफी लोड पड़ेगा, तो गाइस अपना फ्री घूमेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब आते हैं गाइस ये मैंने क्यों लिया ये वाला हिस्सा। तो गाइस यहाँ मैं लगाने वाला हूँ भाई साहब एक बल्ब होल्डर, यहाँ लगाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर गाइस हम पहले इसके कनेक्शन कर देते हैं, जिससे भाई हम इससे आउटपुट ले सकें ना, पता तो लगेगा यार, बिल्कुल लाइव जैसे भी होगा। लग गया मक्खन बिल्कुल। अब इसे फटाफट यहाँ पर रोक देते हैं, बिल्कुल फिट आ रहा है जो बात है।
तो देखिए गाइस क्या मस्त लग रहा है बॉस। अब गाइस हमें एक चीज और लगानी है, और भाई वो चीज क्या लगानी है वो गाइस मैं आपको दिखाता हूँ। कहाँ रख दी मैंने? हाँ। तो भाई देखिए ये है भाई साहब स्पीड कंट्रोलर। गाइस इस motor की स्पीड बहुत ज्यादा है, जिससे गाइस ये motor खराब हो सकता है, synchronous motor खराब हो सकता है। इसमें गाइस गियर लगा हुआ है। चलो गाइस फटाफट इसे भी लगाते हैं।
तो लीजिए गाइस ये कंप्लीट हो चुका है भैया, बहुत सिंपल कनेक्शन है, सीधे कनेक्शन इसमें कर दिए होल्डर में। और भाई इसके कनेक्शन बहुत ईजी है, प्लस माइनस motor के लिखा है जो गाइस डायरेक्ट motor में लगा दिए हैं। और भाई साहब प्लस माइनस पावर के, जो कि यहाँ पर पावर सॉकेट है या डीसी सॉकेट है।
तो चले गाइस फटाफट भैया अब इसकी टेस्टिंग करते हैं। और भाई चलाने के लिए मैं यहाँ पर लूंगा एक बारह वोल्ट की बैटरी। भाई यहाँ पर लेता हूँ मैं पेपर टेप, ठीक है। बाद में इस पर हम प्रोपेलर भी लगाएंगे, बेफिक्र हो, फुल टेस्टिंग होगी, ठीक है, जिससे आपको पता लग जाए भाई घूम रहा है। और यहाँ पर लगाते हैं बैटरी, चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, बढ़िया चल रहा है। अब आप कहोगे समर भाई इसका क्या यूज है, भाई इसका यूज तो बता। भाई यूज बताता हूँ ना। ठीक है भाई, यहाँ पर आप प्रोपेलर लगा सकते हो, जिसे हम पंखुड़ी कहते हैं हवा के लिए। प्लस गाइस ये motor इसे भी घुमाएगा, जिससे गाइस इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी। और गाइस यहाँ पर हम एल ई डी बल्ब लगाकर या बल्ब लगाकर कोई भी गाइस हम इससे पावर ले सकते हैं। तो गाइस हमारे एक टाइम में दो दो काम होंगे। अभी तक गाइस आप क्या कर रहे थे कि गाइस खाली आप motor चला रहे थे, हवा ले रहे थे। अब गाइस सपोज करो आप बाहर गए और गाइस आपको पंखा भी चलाना है या भाई आपको लाइट भी चलानी है, दोनों साथ साथ चलानी है। तो गाइस आपको बैटरी पर अलग से एक इन्वर्टर लगाना पड़ेगा और गाइस पंखा यानी motor अलग से लगाना पड़ेगा। ये गाइस दोनों बैठे motor ही से चला देगा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे थोड़ा बहुत पावर का फर्क तो खैर पड़ेगा, ऐसी बात नहीं भाई motor पावर नहीं लेगा। पहले गाइस मैं आपको इसमें एल ई डी चला के दिखाता हूँ।
भाई ये बारह वाट का एल ई डी बल्ब है, लेकिन भाई ये खराब है, आपको क्लियर बता दूं, ठीक है। तो गाइस इसके अंदर मैंने डी ओ बी डाल रखा है दूसरा, फिट कर रखा है, जो गाइस है अट्ठारह वाट का, देखो ये रहा, ठीक है। आपको देखने लग रहा होगा भाई ये लोकल डी ओ बी है, ठीक है। तो गाइस आपको इससे पक्का पता लग जाएगा भाई कितना लोड उठा सकता है। तो ये यहाँ लगाते हैं, ठीक है, और हाँ भाई साहब यहाँ लगाते हैं, इसे चलाते हैं। देखो भाई वाह, यहाँ पे गाइस काफी तेज रोशनी है, पहले रोशनी कम करता हूँ उसके बाद आपको दिखाता हूँ। मैं दोनों चीजें टेस्ट करूंगा, बेफिक्र रहो। तो गाइस लाइट मैंने कम कर दी है, बंद नहीं किया, वरना गाइस आपको मैं दिखाई नहीं दूंगा, ठीक है भाई। इसे ऑन करते हैं फटाफट, ठीक है। ये भाई बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ये भाई फुल है तो भाई एल ई डी फ्यूज नहीं होगी, कम पे आप चला सकते हो, स्पीड कम है तब भी गाइस एल ई डी चल रही है। और कम करता हूँ, अब ये काफ़ी कम हो जाएगी। चलो भाई साहब जो बात है गाइस मजा आ गया। ये guys two in one project बन चुका है। अब गाइस ये है भैया एक प्रोपेलर, ठीक है, आप छोटी बड़ी कोई ले सकते हो गाइस, जो कि इस motor में फिट हो जाए। Motor काफी पावरफुल है। वैसे गाइस आपको क्लियर बता दो भाई, ये motor थोड़े ज्यादा एम्पियर लेता है और भाई ये ऐसे तो नहीं चल पाएगा। सिंपल बात है भाई, जब आप motor आप फैन के लिए बनाओगे इसे, ठीक है, तो गाइस इस motor को ऊपर लाओगे। मैंने गाइस आपको प्रैक्टिकल दिखाने के लिए ऐसे लगा दिया, तो भाई मैं थोड़ा motor टाइट आता है, बस लग गया है। और भाई साहब मैं इसे यहाँ रख दूंगा ऊपर, ठीक है, जिससे गाइस मैं आपको दिखा सकूँ इसकी प्रोपेलर भी चल रही है, ठीक है। देखिए देखिए भाई, हाँ भाई भाई काफी तेज हवा आ रही है और एल ई डी भी चल रही है, दोनों काम एक साथ हो रहे हैं। गाइस ये मैंने एक अखबार की कटिंग ले ली है जिससे आपको आ, हवा का थ्रो दिखा सकूं, ठीक है। ठीक भाई, क्या भाई काफी मस्त हवा है, ठीक है, ठीक है। तो भाई हवा में कोई दिक्कत नहीं है। मैं गाइस एक काम करता हूँ, माइक में आपको हवा की आवाज़ सुनाता हूँ। हाँ खुद भी खा के देख लेता हूँ। अरे बाप रे, हाय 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 हाय। तो भाई हवा भी आ रही है और गाइस एल ई डी भी चल रही है। तो गाइस दोनों काम आपके एक motor ही कर रहा है। चलिए भाई अब फटाफट प्रैक्टिकल देखते हैं कि भाई पावर कितनी कंज्यूम कर रहा है। मैं बैटरी के वोल्टेज मेजर कर लेता हूँ कि भाई कितने वोल्ट बैटरी दे रही है। तो भाई बैटरी दे रही है हाँ पूरे लगभग बारह वोल्ट, ठीक है, तो बारह वोल्ट मान के चलते हैं। क्या गाइस वोल्टेज चेक कर लिए, एम्पियर चेक करने के लिए मैं क्लैम्प मीटर का यूज करूंगा। और भाई अभी मैं फिलहाल बिना एल ई डी बल्ब जलाए खाली से चला रहा हूँ, ठीक है। आप तो गाइस ऐसे भी कर सकते हो, यहाँ पे एक कपलिंग लगा सकते हो, अलग से एक अडेप्टर लगा सकते हो, जिससे गाइस आप इस motor को हटा सको और लगा सको, ठीक है। तो गाइस मैं इसकी स्पीड बढ़ाता हूँ और यहाँ पर आप एम्पियर चेक करना, ठीक है। देखो ये भाई फुल स्पीड है।
अरे बाप रे भाई साहब। और गाइस एक बात क्लियर कर दूं भाई, जो हमने इसमें motor लगाया पाँच सौ चालीस, ये तीन साढ़े तीन एम्पियर तो गाइस खुद ही अकेले लेता है। और भाई प्रोपेलर लगने के बाद गाइस ये और हाई एम्पियर कंज्यूम करेगा, motor पर लोड पड़ जाता है, सिंपल सी बात है। अगर आप इसे एक नॉर्मल स्पीड पर चलाते हो जिससे गाइस आप इससे हवा भी ले सको और एल ई डी भी चला सको, तो भाई आराम से दो या तीन या मैक्सिमम चार एम्पियर तक गाइस आपको काम आराम से हो जाएगा, ठीक है। तो भाई बारह चौक अड़तालीस, तो गाइस लगभग अगर आप चार एम्पियर चलते हो गाइस अड़तालीस वाट लेता है। अब गाइस मैं एल ई डी लगाकर चेक करूंगा गाइस फुल पर ही कितनी एम्पियर कंज्यूम कर रहा है, ठीक है। चलिए भाई एक बार इसे लाइट को ऑन कर देता हूँ। चलिए देखो भाई लाइट गाइस चल चुकी है, फैन भी काफी अच्छा चल रहा है। अब मैं आपको एक बार पूरे आ, यहाँ पर स्पीड खोल के दिखाता हूँ। देखो भाई पूरा, तो भाई ये अब आठ एम्पियर पे नहीं जा रहा, ये जा रहा है लगभग आपको सात एम्पियर तक। ये तो भाई कमाल हो गया। तो गाइस कोई ज्यादा खास फर्क नहीं पड़ा एल ई डी चलाने पर, आपने देखा। और गाइस उल्टा कम एम्पियर हो गए, पहला आठ एम्पियर था, अब सात एम्पियर ले रहा है एल ई डी चलाने के बाद की बात कर रहा हूं मैं। अब गाइस एक काम करते हैं, मेरे पास गाइस ये अलग से motor है पाँच सौ चालीस motor, ये उसमें प्रोपेलर लगा, अलग से मैं एक बार चेक कर लेता हूँ।
देखो भाई साहब ये रहा पाँच सौ चालीस motor और भाई ये दूसरा motor है देखिए, है ना, तो सेम यही motor है भाई।
देखो भाई साहब इसे मैं डीसी कर देता हूँ, ठीक है। देखो भाई ठीक है, अब कोई जुगाड़ नहीं, कुछ नहीं, सिंपल motor में प्रोपेलर लगाइए। अरे बाप रे छः एम्पियर, देखिए ये गाइस motor को ज़्यादा एम्पियर लेता है ना, तो भाई देखिए देखिए दस ग्यारह एम्पियर तक गाइस पहुंचता है स्टार्टिंग में। मैं आपको एक बार बंद करके दिखाता हूँ दोबारा से। देखिए देखिए ग्यारह पच्चीस, अरे बाप रे, देखो तो भाई ये काफ़ी हाई एम्पियर motor कंज्यूम करता है। और गाइस ये तार हाँ ऐसी भैया साइड में आ रहा है, कभी आपको लगे, ठीक है। आ, इसमें गाइस मैंने जोड़ दिया, इसकी गलती नहीं है। गाइस ये motor थोड़ा ज़्यादा हाई एम्पियर कंज्यूम करता है, इसकी जो वायर है गाइस काफ़ी थिक वायर से हुई हुई है, तो गाइस इसकी स्पीड भी ज़्यादा है। तो भाई साहब आप कोई कम एम्पियर वाला motor लगा सकते हो। मैंने गाइस चेक किया आपके सामने बिल्कुल लाइव, भाई ये दोनों motor लगभग सेम पावर लेन, एक दो एम्पियर का फर्क है जो गाइस इसकी वजह से हो रहा है, ठीक है। ये जो हमने यहाँ पर generator लगाया या सिंक्रोनाइज motor लगाया, तो भाई साहब आप ऐसे बना सकते हो, बहुत मस्त काम करेगा। बस गाइस आप motor का ध्यान रखें, जो motor आप लगाओ गाइस वो ज्यादा एम्पियर का ना हो या ज्यादा पावर ना ले, वरना गाइस बैटरी बहुत जल्दी वो खत्म कर देगा। वरना गाइस मैंने आपको बिल्कुल प्रैक्टिकल करके दिखाया भाई, कोई ज्यादा लोड नहीं पड़ता इसे लगाने से। अगर आप इसे फ्री रख दोगे कोई दिक्कत, थोड़ी सी आवाज करेगा, लेकिन आप इसके नीचे थोड़ी सी कुछ नहीं रख सकते हो। तो I hope friends ये जुगाड़ आपको अच्छा लगा। और गाइस आपको सारी बात क्लियर कर दूं, free energy नाम की गाइस कोई चुड़िया नहीं होती। अभी तक गाइस ये सक्सेस नहीं हो पाया है, अभी तक गाइस सब कुछ झूठ है, सब कुछ फेक है, तो प्लीज दोस्तों इन बातों पर भरोसा ना करें। गाइस ये रियल है, कोई फेक की बात नहीं है, ये जो भी है गाइस बिल्कुल रियल है, अच्छा काम करेगा। आप ऐसे जुगाड़ बना सकते हो। या गाइस जो आपके पास फैन हो, टेबल फैन हो डीसी वाला, आप उसके पीछे ऐसा ये generator लगा सकते हो, ठीक है, जिससे गाइस आप उससे एल ई डी भी चला सको एक टाइम। तो प्लीज दोस्तों लाइक करें, सब्सक्राइब करें, काफी गाइस मेहनत लगती है यार प्रोजेक्ट बनाने में, आइडिया लाने में, तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें। Thank you so much दोस्तों, जरूर कमेंट करके बताएं ये आइडिया आपको कैसा लगा। Bye bye.